जैसे कि हमने डिस्कस किया कि इमेज की क्वालिटी और रेलिवेंसी भी मैटर करती है, इसी तरह से उसकी प्लेसमेंट भी मैटर करती है। जिस तरह से हमने मेटा टैग्स की जब बात की थी तो हमने ये डिसाइड किया था कि अच्छे कीवर्ड्स और इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हम शुरू में लिखेंगे ताकि google को पता हो कि ये इंपॉर्टेंट चीज़ें पहले आ रही हैं, क्योंकि google पहले ही आने वाली चीज़ों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है। सेम थ्योरी अप्लाई होगी इमेजेस के ऊपर कि अगर आपका इमेज इंपॉर्टेंट है उसको आप पहले यूज़ करें, उसको ऊपर लेकर आएँ ताकि google उसको इंपॉर्टेंस दे कि अगर वो पहले यूज़ हो रहा है तो उसका मतलब मे बी पॉसिबिलिटी है कि वो ज़्यादा अच्छा या ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका इमेज है। और इसी तरह से google उसको मेज़र करता है कि इंपॉर्टेंस में वो कहाँ पर आ रहा है। तो for एग्जांपल अगर आपने एक इमेज, आपको बहुत इंपॉर्टेंट इमेज है और आपको लगता है कि वो यूज़र को देखना चाहिए, लेकिन आपका इमेज नीचे करके कहीं पेज पे पड़ा हुआ है और यूज़र स्क्रॉल करके वहाँ तक गया भी नहीं और वो आपका पेज क्लोज करके चला गया, तो कभी भी उसको वो नज़र इमेज नहीं आएगा जो आप चाहते थे कि उसको फ़ौरन नज़र आ जाए। तो जिस तरह से आप उसको फ़ौरन वो इमेज दिखाने के लिए ऊपर लगाएंगे, इसी तरह से google भी यही अंडरस्टैंड करेगा कि, कि ऊपर लगने वाला इमेज जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो प्लेसमेंट बहुत ज़रूरी है। आपने ये देखना है कि एक तो इंपॉर्टेंट चीज़ें प्रोमिनेंटली नज़र आएँ, ऊपर नज़र आएँ, लेकिन ये भी देखना है कि वो राइट टेक्स्ट के अगेंस्ट नज़र आएँ। हमने पहले बात की कि अगर आप टेक्स्ट जो लिखेंगे इमेज के अराउंड google उसको मेज़र करता है, लेकिन आप कौन सा टेक्स्ट कहाँ लिखेंगे और कौन उसके साथ कौन सा इमेज लगाएंगे, ये पूरा कंटेंट का जो है वो पेज का जो कंटेंट है वो डिसाइड करेगा कि कौन सा टेक्स्ट या कौन सा इमेज कहाँ लगना है। ये आपने डिसाइड करना है और जो है ये आपने देखना है कि आपके पेज की रिक्वायरमेंट क्या है। मैं आपको यहाँ पर एक स्ट्रक्चर दिखा सकता हूँ पेज का। फॉर एग्जांपल ये वाला स्ट्रक्चर अगर आपके पेज का है तो उसमें आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ ये बॉक्सेस लगे हुए हैं वहाँ वहाँ बेसिकली इमेजेस ने आना है। सो, इस वायर फ्रेम में आप ये देखेंगे कि किस तरह से एक पेज का लेआउट दिखता है नॉर्मली और किस तरह से इमेजेस का लेआउट चेंज हो सकता है। तो जहाँ पर ऊपर बड़ा इमेज लगा है उसके साथ हेडिंग भी बड़ी है, उसके साथ टेक्स्ट भी ज़्यादा बड़ा होगा, उसके साथ ही नीचे दो इमेजेस की जगह बनाई है और उसके साथ भी टेक्स्ट लगा हुआ है। लेकिन अगर मैं इसका लेआउट चेंज कर दूँ, अगर हम इस लेआउट को देखें तो उसमें आप देखेंगे कि एक बड़ा बॉक्स लगा है जिसमें एक इमेज आएगा और उसके साथ टेक्स्ट आएगा इंपॉर्टेंट, नीचे बटन लगा हुआ है येलो कलर का, और फिर नीचे तीन कॉलम्स हैं जिसमें तीन इमेजेस आ सकते हैं और ये प्लेसमेंट डिफरेंट है पहले वाले इमेज से। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इमेजेस का इस्तेमाल और उनके साथ जो लिखने लिखे जाने वाला टेक्स्ट है वो प्रॉपरली यूज़ हुआ हुआ है। इसमें कौन सा इमेज आएगा, इसमें कौन सा टेक्स्ट लगेगा, ये सारी चीज़ें वेरी करती हैं पेज टू पेज। आपने अपने बिज़नेस के लिए या आपके क्लाइंट के बिज़नेस के लिए जो भी आप पेज बनाएंगे उसमें आपने ये साइकी देखनी है कि यूज़र किस एंगल से आ रहा है, यूज़र क्या सोचते हुए आ रहा है और वो आके क्या एक्सपेक्ट करेगा, और जो वो एक्सपेक्ट करेगा आप उसको फ़ौरन ऊपर दिखाएं, उसी से इंपॉर्टेंस बिल्ड होगी, उसी से रेलिवेंस बिल्ड होगी और वही क्वालिटी भी कहलाएगी। क्योंकि अगर आपने यूज़र को फ़ौरन मैसेज दे दिया जो उसको चाहिए था तो वो वही बात है कि वो रिटेन करेगा आपकी वेबसाइट पे, वो कन्वर्ट करेगा और वो जल्दी आपको जो है वो रिज़ल्ट भी दे सकता है। लेकिन अगर आप इन चीज़ों को नहीं ध्यान में रखेंगे तो यूज़र आएगा, आपका पेज देखेगा और उसको अगर समझ नहीं आई, उसको जल्दी कुछ नज़र नहीं आया तो वो पेज छोड़कर जा भी सकता है।